दूस एटी इंडिया पुलिस की तरफ से चापे मारी की गई है उत्राखंड की हलदुआनी में हुई हिंसा पर धामी सरकार लगातार अक्शन मोड में है पुलिस ने 19 नामजद और 5000 अग्यात लोगों के खिलाफ मामला दर्जकर उनकी तलाश शुरू कर दी है सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है हलदुआनी हिंसा मामले में पुलिस ने 100 लोगों को अब तक हिरासत में ले लिया है देर रात पुलिस ने हलदुआनी के बनभुलपुरा, इंदरा नगर, किदवाई नगर में छापे मारी की और सौ लोगों को अब तक हिरासत मिलिया जा चुका है मजिस्ट्रेट जाज के आदेश भी जारी किया गए है और इन सब के बीच में ये सबसे बड़ी जानकारी आपको दे रहे जहांपर सौ लोगों को हिरासत मिलिया गया कई इलाकों में पुलिस की तरफ से छापिमारी अब तक की जा चुकी है देखें दो तस्वीरा आपको दिखा रहे कहाई ये जा रहे कि 8 फरवरी को हिंसा की रात अंदेरे का फाइदा उठा कर कई उपद्रवी हलद्वानी छोड़कर दूसरे राज्यों में भाग गए है और पुलिस की करीबन 10 टीमेश चीज के लिए फरार हो चुकी है लेकिन बड़ी जानकार इस वक्त की आपको दे रहे देखें हलद्वानी में हालात समाने बने हुए शहर में चप्पे चप्पे पर सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम दिखाई दे रहे है हिंसा के मास्टर माइंड अब्दुल मलिक के तलाश की जा रही है तीन तस्वीरे आपको दिखा रहे है आठ परवरी को फैली हिंसा के बाद हलद्वानी के बनपुलपुरा अलाके में जिंदगी धीरे धीरे पटरी पर लौट रही है दूसरी तरफ उपद्रव्यों पर कारवाई के लिए उत्राकंड सरकार और प्रुशासन आक्शन बोर्ड में दिखाई दे रहे है और तीसरी तरफ आरोपी अब्दुल मलिक जो मास्टर माइंड बताये जा रहे है उतकी तलाश की जा रही है न्यूज 18 इंडिया एक्स्क्लूसिफ पहुचा है बनपुलपुरा की उन तंग गलियों में जहां से उबद्रवी बहार आये थे और थाने को बिलकुल तहस्नेस कर दिया था थाने के सामने आग लगा दी थी लेकिन अब बनपुलपुरा की इन तंग गलियों में सन्नाटा पसरा हुआ है घरों में जो अंदर से ताले लगाए गए हैं ताकि कोई भी अगर पुलिस भी खट-कटाती है तो तब भी कोई दरवाजा नहीं खोलता है आप तस्वीरों में देखेंगे कि यहाँ पर जितने भी लोग उब्दरवी थे वो इन गलियों से ही आये थे और दोर लगाते हुए फारिंग करते हुए ऐसे यहाँ पहुँच रहे थे लेकिन अब उत्तरखंड पुलिस ने मोर्चा समाला हुआ है परामेट्री फोर्सस के साथ जब भी छापे मारी की जाती है कि कल रात देर रात भी इसी गली में पुलिस यहाँ आई थी और यहाँ पर तक्रिबर तेड़ सो जवानों ने आस पास के इलाके में च्छान बिन क और यहाँ पर कर्शू के हालात में पूद तैसे टाइट यहाँ पर वेरस्ता की गई है यह कहा गया है कि कोई भी नहीं आ सकता है और उसके रावा जो आज फूड सप्लाई है वो यहाँ पर दूद की सप्लाई वगर की गई है उसके बार यहाँ के लोग खुद घरों के अ तो हल्दवानी में अब जंदगी धीरे धीरे पट्री पर लोटने लगी है हल्दवानी में आठ फर्वरी को हुए बवाल के बाद धीरे धीरा भालात समाने हो रहे है बनबुलपुरा को छोड़कर बाकी के इलाकों में कर्फियों हटा दिया गया है इंटरनेट सेवा बहाल हो चुकी है और हल्दवानी के लोगों का ये कहना है कि आठ फर्वरी को चुक्वा वो बहुत गलत हुआ दूद की दिक्कत है दूद नहीं आ रही है गारी नहीं आ ये चालिस पयते हैं है ये ये लोग जो लोग ते कहां से जमीने सा कबजा था है बस उसका था और कोई ऐसी बात नहीं थी कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी बहराल अब यह तो प्रिशासन जाने कि वो क्या कर रहा था कई जिस तरह से तोल फोर्ड की गई इस्थानी लोगों की तो खलती है तोल फोर्ड है या पथर बाजी है यह तो खलत है पुलिस अपना काम कर रही थी उसे कर देना तो यह था पुलिस का कहना था कि अवैद कवजे को हटाने के लिए कारून वेस्था को काबू करना था लेकि जो लोगों ने क्या वो गलत किया वो गलत है कैमरावन वेपन पुजारी के साथ दीपक विस्ट नूजेटिन एंडिया हल्दवानी उत्राकंड हल्दवानी हिंसा से जुड़ी हुई एक और बड़ी खबर आपको बता दे हल्दवानी हिंसा का मास्टर माइंड बताए जाने वाले अबदुल मलिक का एक वीडियो सामने आ गया है जिसमें वो नगर निगम के अधिकारी से बहस करते हुए नजर आ रहा है अब दावा तो ये भी किया जा रहा है कि ये वीडियो हिंसा वाले दिन यानि की आठ परवरी का ही है आरोप ये है कि नगर निगम की टीम जब गल बलके साथ बनफूलपुरा एलाके में अवैद कब्जा हटाने के लिए पहुँची तो आरोपी मलिक से उनकी जमकर बहस हो गई ये वीडियो आपके टीवी स्क्रीव पर अब्दूल मलिक पर इलाके में अवैद कब्जे का आरोप है हालाके लोगों का ये कहना है कि जब अब्दूल मलिक ने कब्जा किया और जमीन पर प्लॉंटेंग की तब प्रशासन आखिर कहा था प्रशासन आखिर कहा था और इस बीच उत्राखन के मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी का बहुत बड़ा बयांस्ट प्रशासन आखिर कहा था उनकी तरफ से एक बार फिर से साफ कर दिया गया कि दंगाईयों के खलाब बहुत सक्ती से कारवाई की जाएगी और हिंसा के किसी भी दोशी को बक्षा नहीं जाएगा ये बयान है उत्राखन के मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी का वो ये बात पहले भी कह चुके है लेकिन एक बार फिर से वो यही बात दोहराते हुए दिखाई दिये कि कोई भी दोशी जो इस हिंसा में शामिल रहा होगा उससे बक्षा नहीं जाएगा हलदवानी हिंसा पर बहुत बड़ा बयान एक बार फिर से उत्राखन के मुख्यमंत्री का देखने को मिला झाल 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 झाल